Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मथुरा की कचौड़ी और साथ में है आलू की सब्जी। इस रेसिपी को मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से बोलना चाहूँगी, चैनल को लाइक कीजिएगा बाद में, पहले आप जल्दी से जाके रेसिपी देख लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं MATHURA KI KACHORI WITH AALOO KI SABJI के साथ। सबसे पहले मैंने आटा लिया है और मैंने लिया है मैदा, तो मैंने दोनों को मिक्स कर लिया है और साथ में मैं डाल रही हूँ धारा ऑयल। आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, आप चाहे तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो आप इसको मिक्स करने में कम से कम एक से दो मिनट लगता है। अच्छे से आप अच्छे से मिक्स करने के बाद ही आप वाटर को इसके अंदर मिलाएं। पहले आपको नहीं मिलाना है, आपको पहले तेल को और नमक को और आटे को और मैदा, जो भी आप यदि आप चाहते हो मैदा का प्लेन बनाना चाहते हो तो आप मैदा का भी यूज़ कर सकते हो। मैं आटे को और मैदे का मिक्स करके बना रही हूँ ताकि वो बॉडी को हार्म नहीं करे। तो मैंने अच्छे से इसको देख लिया, ये इजीली ब्रेक हो रहा है, एक गुठली बन जाती है और इजीली ब्रेक हो जाता है। तो मतलब हमारा आटा में अब हम पानी मिला सकते हैं। इस आटे में मैं धीरे धीरे करके धीरे धीरे क्वान्टिटी में पानी ऐड करती चली जाऊँगी और अच्छे से एक डो तैयार कर लूँगी। जैसे ही आपका एक डो तैयार हो जाता है तो आपका एक, आप उसको आप इजीली एक अच्छा सा आटा तैयार करके डो को आप उसको ढक के गीले कपड़े से रख सकते हैं, ये तो आप किसी बड़े बर्तन से ढककर उसको इजीली रख सकते हैं। तो मैं अच्छे से डो बना लूँगी और इस डो का यूज़ करके हम लोग इसको 15 से 20 मिनट तक आपको इस डो को रखना है। यदि आप मिनिमम 15 से 20 मिनट रखेंगे तो उसमें अच्छा सा टेक्सचर आएगा और आपकी कचौड़ियाँ इजीली फूल जाएगी। जब तक मैं दाल को, जो मैंने दाल को 2-3 घंटे पहले रख दिया था, अब इस दाल को मैं मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी ताकि ये पिस जाए और ज़्यादा नहीं, इसको एकदम नहीं पीसना है, थोड़ा थोड़ा लीटर अमाउंट में इसको 1 से 2-3 बार आप चला देंगे और अच्छे से मिक्सी में ये हो जाएगा। इधर मैं कढ़ाई लेके तेल, थोड़ा सा तेल लेके, आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल ले सकते हो या फिर आप धारा का यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसको तेल को गर्म करूंगी। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो इसमें मैं थोड़ी, अ, मा-, मात्रा में आप जीरा यूज़ कर सकते हो, आप राई यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको लगता है आप डाल लेंगे। मैंने जीरा, उसके बाद मैंने तेल डाल, अ, ऑयल, सॉरी मैंने दाल को ऐड कर लिया और इसको मैं साथ में मैं यूज़ कर रही हूँ थोड़ा सा बेसन ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए और दाल और ये और बेसन अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और साथ में मैं लास्ट में उसको ऐड, उसमें ऐड करूँगी थोड़े मसाले। मसाले में मैं ऐड कर रही हूँ आ, नमक स्वाद अनुसार आप ले सकते हैं, थोड़ा सा रेड चिल्ली, हरा धनिया और साथ में मैं ले रही हूँ हल्की सी हल्दी, टर्मरिक। एंड आप इजीली, इजीली उसको आप कोई भी यदि दाल चाहिए, कोई भी आपको मसाले चाहिए, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। लेकिन मैंने सिर्फ 3 चीज़ों का यूज़ किया, नमक, लाल मिर्च और साथ में हरा धनिया और सॉरी उसका हल्दी का। और इसको अच्छे से ध्यान रखना जब भी आप इसको बनाएं तो गैस को धीमी आंच पे रखें, क्योंकि धीमी आंच से ही बेसन अच्छे से जब तक नहीं पकेगा तो आपके पेट में दर्द हो सकता है। तो उसको आप अच्छे से धीमी धीमी गैस पे दस से पंद्रह बीस मिनट पंद्रह मिनट तक तो आप मिनिमम उसको चलाएं और फ्लेम को हमेशा लो धीरी धीमी आंच पे ही रखें और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसको कम से कम चलाते रहेंगे। अब मैं इस साइड में तैयार करूंगी कि जब तक ये जब तक मेरा पक रहा है दस पंद्रह मिनट में, तब तक मैं साइड में आलू की सब्जी बना लूँगी, क्योंकि हमारी दस से दस मिनट में पंद्रह मिनट में हमारी आलू की सब्जी रेडी हो चुकी होगी। उधर जब तक हमारा आटा भी तैयार <coughs> सॉरी इतनी देर में हमारा ये बेसन का ये दाल और बेसन का घोल मसाला तैयार हो जाएगा, आप ताकि इसको Kachori में भर सकें। और इतनी देर में हम आलू की सब्जी बना लेंगे। तो मैंने कुकर लिया, कुकर में मैंने जीरा डाला, आप तेज़ पत्ता डाल तेज़ पत्ता डाला, आप थोड़ा सा लिटिल अमाउंट में हींग डाल सकते हैं, अमचूर डाल सकते हैं, क्योंकि अमचूर से ना खट्टापन आता है। हलवाइयों के जो वहाँ पे जितने भी होते हैं वहाँ पे वो लोग अमचूर डालते हैं, जिससे थोड़ा बहुत खट्टापन आ जाता है मसालों में, तो वो बहुत अच्छा लगता है टेस्ट में। और यदि आपको ज़्यादा खट्टापन है तो आप खटाई का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं अमचूर को तो इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं देती क्योंकि गले क्योंकि ज़्यादा खट्टा मेरे को पसंद नहीं है। आप टमाटर ले सकते हैं, हरी मिर्च ले सकते हैं, प्याज डाल सकते हैं आप डालना चाहे तो। मैंने सिर्फ हरी मिर्च और टमाटर लिए हैं, साथ में मैंने आलू डाल दिया है। इस आलू के ऊपर मैं लास्ट में डालूंगी, इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। साथ में मैं मसालों को ऐड करूँगी। मसाले में मैं यूज़ कर रही हूँ नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच हरी मिर्च, सॉरी सॉरी आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया, साथ में थोड़ी अमाउंट में मैंने धनिया वो ले लिया है हल्दी। आप इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसाला अच्छे से पक जाएगा। लास्ट में आप पानी को ऐड कर देंगे। आपको जैसे मैंने ये सब्जी ली है उसके कारण थोड़ा सा वो कवर हो जाए सब्जी, उसके बाद में आप अच्छे से मिक्स करने के बाद में आप आधा गिलास पानी इसमें मिक्स कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा गरम मसाला डालो, उससे थोड़ा स्वाद अच्छा आ जाता है। लास्ट में भी आप गरम मसाला डाल सकते हैं आपको लगता है तो। और इसको अच्छे से मिक्स होने के बाद ये हल्के हल्के जब फ्राई होने लग जाएंगे तो मैं इसमें लास्ट में पानी ऐड कर दूंगी और इसको विसिल पे इधर जब तक मेरी दाल बन रही है तो पंद्रह बीस मिनट में क्या हो गया कि इधर मेरी दाल भी बन जाएगा, मसाला भी तैयार हो जाएगा, आलू की सब्जी भी रेडी हो जाएगी और उधर आटा भी हमारा पंद्रह मिनट तक रखा रहने से तो एक साथ तीन तीन चीज़ें बन जाती है। आप इजीली बना सकते हैं, क्योंकि जब आप आलू की सब्जी ईजिली बन जाएगी, दोनों को ईजिली आपका बन जाएगा तो आपका टाइम भी बचेगा। है धीरे धीरे मैं बीच में इस दाल को धीरे धीरे हिलाती रहूँगी ताकि वो इससे चिपके नहीं कढ़ाई से। उधर हमारी आलू की सब्जी तैयार हो जाएगी। कुकर लगा के आप दो से तीन विसिल इसमें इजीली ले सकते हैं। और उसके बाद जब तक हमारा आटे से हम लोई बेल लेंगे। और आप यदि आपको लगता है थोड़ा बहुत चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा हाथ में धारा या फिर कोई भी ऑयल लेकर जो आप यूज करते हो उसका लेकर आप इजी अच्छे से लोई बना लेंगे और उसके अंदर धीरे धीरे करके उसको फिल कर लेंगे।
तो जैसे मैंने रोटी, इसको थोड़ा छोटे साइज़ में बेलना है और साथ में आप जितना भी आपका आ रहा है, एक स्पून, डेढ़ स्पून, जितना भी थोड़ा बहुत अमाउंट में डालकर उसको अच्छे से पैक कर लेंगे धीरे धीरे करके। और जो एक्स्ट्रा टफ बच जाता है, आटा बच जाता है डो, उस डो को आप थोड़ा सा निकाल के बाहर रख सकते हैं और उससे आटे में मिक्स कर देंगे तो वो दूसरी तरह से यूज़ हो सकता है। तो इस तरह से आप कम से कम जितनी भी आपकी लोहिया है वो एक साथ पहले आप तैयार करके रख लीजिए और इतनी देर में आप गैस पे आप कढ़ाई चढ़ा दीजिए ताकि वो थोड़ा बहुत तेल गर्म हो जाए जब तक आप, जब सारी की सारी जो भी तैयार कर लेते हो तो आप लास्ट में उसके अंदर थोड़ा मसाला डाल के आप जितनी भी मुझे तैयार करनी है मैं तैयार कर लूँगी एक साथ। और लास्ट में तो मैंने पाँच छः कचौड़ियाँ भी बनाई, ज़्यादा कचौड़ियाँ नहीं बनाई है तो इजीली क्या हो जाएगा कि जल्दी जल्दी सारी एक साथ रख लूँ, क्योंकि नाश्ते में कचौड़ियाँ ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, सात आठ नहीं खानी है, एक एक दो दो ही खानी है। तो उस हिसाब से आप इजीली बना सकते हैं। और ये कचौड़ियाँ में आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, एक से दो दिन तक ये ईजिली चल जाती है कचौड़ियाँ। आप इसको चाय के साथ भी ले सकते हैं। मैंने तो साथ में आप आलू की सब्ज़ी बनाई है, यदि आप हरी चटनी बनाना चाहें तो आप हरी चटनी भी इजीली बना सकते हैं। तो इस तरह से मैं सारी पूड़ियाँ तैयार कर लूँगी कचौड़ी की और सारी तैयार हो जाएगी। उधर मेरा तेल गर्म हो चुका है और तेल में मैं डाल दूँगी लास्ट में कचौड़ियों को। ये सारी मेरे मैंने आटो को तैयार कर लिया है। अब ये सबको इनको गर्म तेल में आपको ईजिली, लेकिन ध्यान रखें जब भी आप कचौड़ी को बना फ्राई करते हैं कढ़ाई के अंदर तो एक ध्यान रखें जैसे आपकी दाल वगैरह निकल रही है तो आप उसको वापस से बना सकते हैं। ठीक है, आप यदि, क्योंकि मेरा मसाला प्लेट में रखा हुआ है तो वो बाहर चिपक रही है, आप इजीली मेरा बन गया है। इधर मेरी कचौड़ियाँ भी बच, बची है, उसको मैं धीमी आंच पे सीखूँगी और धीरे धीरे उसको पलटती चली जाऊँगी। कम से कम आपको पंद्रह बीस मिनट तक पेशेंस रखना है। ठीक है, आपको मीडियम फ्लेम पे ही गैस को चलाना है। आप तेज़ फ्लेम पे चलाओगे तो वो अंदर से तो सिकेगी नहीं और वो कच्ची रह जाएगी। इसलिए बोलते हैं कि आप बी पेशेंस और आप साथ साथ इजीली आपको 15 से 20 मिनट में आपकी अंदर से ही पक जाएगी और बाहर से भी आपको इजीली हो जाएगी। तो हल्का हल्का इनका कलर चेंज होने लग रहा है और उसको आप छोड़ दीजिए और हल्का हल्का हर दो तीन मिनट में उसको आप पलटते चले जाइए तो सब तरफ़ से ये सिक जाएगी। और इस तरह से हमारी कचौड़ी की रेसिपी कचौड़ी आप ट्राई कर सकते हैं यदि आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं। ध्यान रखिए फ्लेम हमेशा लो पे ही रखनी है, आपको ज़्यादा नहीं रखना। यदि आप ये रेसिपी बनाते हैं तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यदि आप बनाते हैं तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पे पिक ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मैं इसका नाम अनाउंस करूँगी नेक्स्ट वीडियो में यदि कोई बनाता है आप लोगों में से तो मैं अनाउंस करूँगी आपने ये रेसिपी ट्राई की। और इसके बाद में मेरी आलू की सब्ज़ी इधर तीन विसिल में बन चुकी है। और उसके बाद में आलू सब्ज़ी को मैं आप आलू को अच्छे से मैश कर दीजिए। लास्ट में आप ऐड करना चाहे तो आप गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। यदि आपको लगता है कि बहुत तीखा वगैरह की हलवाइयों की हलवाइयों की जो आलू की सब्जी होती है वो बहुत तीखी होती है, लेकिन टेस्ट में भी उतनी ही मज़ेदार होती है। तो आप ऐड करना चाहें तो आप ईजी आप साथ में गरम मसाला ऐड कर सकते हैं, उससे वो थोड़ा तीखापन आ जाएगा और इस तरह से हमारी प्लेट तैयार है। और यदि फ्रेंड्स आपको मेरी ये कचौड़ी की रेसिपी अच्छी है, बहुत टाइट बनी है, ईजिली बनी है और साथ में आप हरी मिर्च वो लोग देते हैं तो आप रेडी टू ईट है। आप ट्राई कीजिए ये रेसिपी, यदि आपको अच्छा लगे तो मैं आपसे मिलती हूँ फिर।
आपको रेसिपी पसंद आई हो, यदि आपको रेसिपी पसंद आई हो तो आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यदि आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। आप इजीली घर पे आलू की Kachori बना दाल की Kachori और आलू की सब्जी इजीली बना सकते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और एकदम कुरकुरी होती है ये टेस्ट में। एंड आप कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। इस टाइम जैसे कोरोना का भी डर बच लग रहा है तो बाहर की जगह नाश्ता घर पे इजीली बना सकते हैं। बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। I hope यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आपसे मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then friends, take care, bye bye, keep smile, हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।